देवाद धुरुब राठी ने कहा तो बिल्कुल ठीक है कि BJP टूल किट जो गैंग है ना वो सड़नली हाइपर एक्टिव हो जाती है जब उनकी फिल्म को क्रिटिसाइज किया जाता है इस पॉइंटिंग टूवर्ड कश्मीरी फिल्म को लेकर बात कर रहे हैं फिर यह कहते ह है selective issues पर selective हला करना selective चुपी रखना यह हर एक किसी के साथ है दुरुब सर एक बात मैं आपको बताता हूं और याद दिलाना चाहता हूं और ध्यान आप उसकी और आकरशित करना चाहता हूं इस वीडियो को शुरुआत अगर मैं करूं तो सबसे पहले आपको हिंट देदू कि बात इस पर है कि अभिव्यक्ति की आजादी के चैंपियन माने जाने वाली जितनी विचारतारा की पार्टी है ना उनके दोगलेपन को फिर में एक्सपोज करने वाला हूं वैसे तो ये वीडियो धुरुब राठी को ओफेंस करने वाली दो बिलकुल नहीं है लेकिन फ और अभिव्यक्ति आजादी की रक्षा के लिए मैं अपनी जान भी दे सकता हूं और सुतंतरता और अभिव्यक्ति की आजादी का समर्थन इस तरह से होना चाहिए वाल्टेर की तरह ठीक है फेंस शायद इस बात को समझ कए होंगे जो मैं कहना चाह रहा हूं अब इस व्यक्ति का पक्ष सुनना या फिर अपना प्रतिपक्ष सुनने को तयार नहीं है यह स्थिती देश के विचार को शुनिता के दोर की दोर की और ले जा रही है हर व्यक्ति अपनी विचारधारा और अपनी सोच को लेकर कहता है कि यह सर्वसरेश्ट है इसके इलावा कुछ भ आपको पता है कि राष्ट इस तर पर फेमस हो चुकी भोचपुरी की लोग कवी नेहा सिंग राथॉर्ड है पिछले ही दिनों आज तक के चैनल पे एक बात कही थी और रील्स पे तो काफी ज़्यादा वाइरल है कवी दो तरह के होते हैं एक लोग कवी होता है और एक सरकारी कवी होता है यह बात उन्होंने कारिकरा में मौजूद हिंदी कवीता के मंच की लोग प्रिय कवी अनामिका जैन अंबर के मौजूदगी में उनकी और इशारा करते हुए कहा था इसके थोड़े दिन बाद ही क्या होता है बिहार सरकार ने अनामिका जैन अंबर को बिहार के कारिकरम में शामिल होने से रोक दिया गया बेहर के सौनपुर में हर साल लगने वाले सबसे बड़े पशु मेले में एक कवी सम्मेलन होना था जिसके लिए अनामिका जैन को वहाँ पर इंविटेशन बकाइदा दिया जाता है जब वो इस कारिकरम के लिए हिस्सा लेने के लिए पटना पहुंच जाती है और लेकिन उनको सौन पूर नहीं जाने दिया जाता है पता क्यूं विचारधारा खिलाफ है अच्छी बात ये रही कि उनके समर्थन में बाकी कवियों ने कवी संमेलन का बहिसकार कर दिया ये काफी अच्छी बात लगी ये सही है कि राज जी में जिस राजणनेतिक गठ बंधन की सरकार है ना उसकी विचारधना अनामिका जैन के विचारों से काफी अलग है यानि कि उनके असेहमती होती है सरकार की अनामिका की विचारधारा से लेकिन क्या यही एक बात है जो उनको बोलने से रोग देने के लिए परियापत कारण हो सकती है एक कवियत्री को इसलिए काविपार्ट करने से रोग दिया गया क्योंकि वो एक पक्ष को क्योंकि एक पक्ष उनको सरकारी कभी मानता है और उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितिनात के समर्थन में कविता लिखी थी अनामिका जैन ने उत्तर प्रदेश के पिछले विधान सभाच चुनाव में नेहा सिंग राठोड की आपको पता होगा कविता थी यूपी में काबा उसके जवाब में देती हुए यूपी में बाबा एक कविता लिखी थी वो भी वारल हुई थी इस आधार पर उनको सरकारी कभी कहा गया और एक गैर भाजपा साशन वाले राज्जी में उनको काविपार्ट करने से रोक दिया गया है बिहर में किसकी सरकार है और क्या विचारदारा है सोची जरूर, चैंपियन है यह लोग इसमें आपकी left, liberal और democratic विचार रखने वाली पार्टिया के समर्थन से चलने वाली सरकार है और इसका समर्थन करने वाले तमाम बुद्धी जीवियों ने अपनी नेतिक ताकत कम कर ली है इस तरह के आयोजन पर रोक लगा करके यह समझ में नहीं आ रहा अब अगर देश में किसी राज में कुनाल कामरा, वीरदास और इनके कारीकरम अगर रद्ध होते हैं या फिर सुरक्षा कारणों से कहते हैं कि मुनवर फारुकी का कारीकरम रद्ध किया जाता है अगर इनको निशाना बनाया जाता है तो कैसे ये पार्टियों और बुद्धी जीवी इसका विरोध करेंगे ये मुझे आप बताईए दुरुफ सर आप भी बताईए इस बात को आपके ट्विटर अकाउट से आना चाहिए था और से आप भी जाए यहाँ एक बात नोट रखने वाली है कि अनामिका जैन है न वो कोई भढ़काओ तरह की कविताई नहीं बढ़ती है अब सोचे कि भढ़का देंगे नहीं वो अपने को राश्ट्रवादी कवित्री कहती है और अपनी राजनितिक समझ के हिसाब से विचारधारा का समर्थन करती है इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए इस आधार पर अगर यही आधार है तो उनकी अभिव्यक्ति की आजादी बाधित हो रही है तो फिर किसी दूसरे विचारधारा का समर्थर करने वालों की अभिव्यक्ति की आजादी का समर्थन फिर कैसे किया जाएगा पर ये लेफ्ट वालों को रोख ले तो खत्रे में आगे राइट वालों रोख दे तो कोई बात नहीं इनकी साथ ऐसे होना चाहिए तो मेरे हिसाब से तो ये चीज थोड़ी है गलत इसका अगर बोगा लाकिन परस्पेक्टिव अगर दिखाने कोशिश करूँ तो राजनेतिक विचारधारा की तरह अब साहित्य और सिन्मा भी राजनीती का एक टूल हो गया है कल की वीडियो आप देख सकते है कश्मीरी प्रोपेगेंड़ा वाली जहां मैं आपको सू नियोजित होता है लेकिन आपको स्रजनात्मक लगता जोगी होता नहीं यह भी एक खतरनाक ट्रेंड है और केंद्र से लेकर राज्यों तक सरकारों को इससे साब्धान रहना चाहिए लेकिन दुरभाग इससे सरकारे भी सोशल मीडिया में बनने वाले नियरेटिव से काफी ज़्यदा प्रभावित हो जाती है वे कंटेंट की गुणवत्ता या फिर इसके गुण के दोश पर विचार बिलकुल नहीं करती है इसी का एक नतीजा है कि कहीं पर वीर्दास और मुनवर फारुकी के कारिकरम को रोक दिया जाता है तो कहीं पर अनामिका जैन कविता पाठ पढ़ने के लिए रोक दिया जाता है अरे वीर्दास और की कारिकरम रद्द कर दिया अब जब इनके कारिकरम रद्द हो जाते हैं और जो वर्क इनकी विरोध में अभिव्यक्ती की आज़ादी का ज़ंडा उठाते हैं और अनामिका जैन की अभिव्यक्ती की अधिकार का मामला आने पर या तो दायबाइं हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं या उनको कविता पढ़ने से रोके जाने को सही ठहराने लगता है जो कि मुझे व्यक्तिकत तोर प्र गलत लगता है जब तक आपी कभीता आप भड़काने वाली नहीं है तब तक कुई समस्या नहीं है अगर मैं गलत हूं मुझे बता सकते हैं इस तरह की प्रवर्ति सत्ता को मजबूत कर देती है इस बात को क्यों नहीं समझ रहे हैं आप लोग उनका समर्थन तो करेगा करेगा सरकार को पुरा भरोसा हो जाता अरे नहा सिंह राठ़ोड की कभीता सब्ता को डरा सकते है लेकर अनामिका जैनकी कभीता से किसी को डरना है घबराना चाहिए इस आप का जवाब अपने आप में बन जाता है इसलिए आपको कहाना था कॉमेंट सेक्षन में बता ना एक सवाल मैं अपने intellectual लोगों से अपने बुद्धी जिवी दोस्तों से लोगों से जानना चाहता हूँ कि selective चुपी अनामिका जैन के साथ जो कुछ हुआ वो सही था या गलत था मुझे आप बता सकते है क्योंकि आप इसको सही कहेंगे तो आपने अपनी आधी लड़ाई तो वैसे ही कमजोर कर ली है इस बाग को मैंने समझा दिया अगर आप सही कहते है या आप गलत कहते तो कॉमेंट सेक्शन में यस और रो बता देना काम खतम हो जाएगा है इस वीडियो को तीन वार्ण सेप कर लोड़ाईगाई यह ज्यादा कमेंट आए यह इन्ध वान् देबात रम स्टे अपडेटेटेटेटेटाएट ते अजुकेटेड संत्य में जायते तबश्कार